हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका Arvindu Classes में। और आज से हम एक नया सीरीज शुरू करने जा रहे हैं 67th bpsc Prelims को लेके। इसमें हम रिवर्स इंजीनियरिंग का यूज़ करेंगे सो दैट कि कम से कम समय में हम ज़्यादा से ज़्यादा आउटपुट ले सकें और हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के थ्रू कंसेप्ट्स को लर्न करने की कोशिश करेंगे। और आज से हम पहले 65th bpsc में पूछे गए सवालों को देखेंगे और उनसे रिलेटेड सारे कंसेप्ट्स को डिटेल में देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का पहला सवाल। Who wrote the book Desher Katha? Sakharam Ganesh Deuskar, Rajendra Prasad, Nivaran Chandra, Murli Manohar Prasad. आज मैं टोटल 15 सवाल आपको बताने वाला हूं और इनसे रिलेटेड 15 कंसेप्ट्स भी। तो आप इसको एक क्यूज़ की तरह भी ले सकते हैं और आपके कितने सवाल सही हो रहे हैं आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। तो इसका सही जवाब है ए। इसको सखाराम गणेश देउस्कर जी ने इस बुक को लिखा था एंड इनका यह जो बुक था श्री अरविंदो के कहने पे यह बुक लिखा गया था और इस बुक में डिस्क्राइब किया गया है ब्रिटिश कॉमर्शियल इंडस्ट्रियल एक्सप्लॉयटेशन को इन डिटेल। तो ये पहला वाला पोर्शन आपको bpsc के सवाल में आया और ये जो सेकंड स्टेटमेंट मैंने यहाँ लिखा है यह UPSC में डायरेक्ट सवाल था कि देशेर कथा में किस चीज़ का वर्णन किया गया है। इस किताब की पहली एडिशन जून 1904 में आई थी और इस किताब का बहुत ही गहरा प्रभाव पड़ा था यंग पीपल ऑफ बंगाल पर और इस किताब को बंगाल की सरकार ने बैन भी कर दिया था 1910 में और इसके सारी कॉपीज़ को उन्होंने कॉन्फिस्केट कर लिया था। अगला सवाल है, सर्च लाइट न्यूज़पेपर के एडिटर कौन थे बिहार में? पहला ऑप्शन अब्दुल बारी, लंबोदर मुखर्जी, मुरली मन, मोहन प्रसाद, रामानंद चटर्जी। इसका सही आंसर है सी। ऊपर दिए गए जितने पर्सनालिटीज़ थे उनमें से मुरली मनोहर प्रसाद इसके एडिटर रह चुके हैं, उसमें भी लॉन्गेस्ट सर्विंग एडिटर ये रहे थे। इसके अलावा इसकी शुरुआत हुई थी 1918 में और यह एक बाई वीकली न्यूज़पेपर था, लेकिन 1930 आते आते यह हर दिन प्रकाशित होने लग गया। इसके फाउंडर मेंबर्स में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद एंड हसन इमाम थे और इसके जो एडिटर्स थे उनमें नाम महेश्वर प्रसाद का और सैयद हैदर हुसैन का आता है। न्यूज़पेपर ने काफ़ी महत्वपूर्ण रोल अदा किया था, ना सिर्फ आज़ादी के पहले, इवन आज़ादी के बाद भी इस अखबार ने बहुत ही महती भूमिका निभाई थी। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इस अखबार पर कई सारे रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए थे 1928 में, जिसके कारण यह एक कोर्ट केस भी बन गया था। और इस न्यूज़पेपर को डिफेंड करने के लिए मोतीलाल नेहरू, तेज नारायण सप्रू और शरत चंद्र बोस जैसे वकील लड़ाई कर रहे थे।
तीसरा सवाल है, बिहार सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना 1931 में किसने की? ऑप्शन वन फूलन प्रसाद वर्मा, स्वामी योगानंद, नरहरि पारिख, दादा भाई नौरोजी। इसका सही जवाब है आंसर ए। आंसर ए यानी फूलन प्रसाद वर्मा जी ने इसकी स्थापना की थी। इसके संस्थापकों में कई लोगों का नाम आता है, लेकिन एस्पायरेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं जब लेस नोन कोई नेम सामने आता है। फूलन प्रसाद वर्मा बहुत ज़्यादा फेमस पर्सनालिटी नहीं है, इसलिए कंफ्यूजन ज़्यादा होती है। तो देखते हैं बिहार सोशलिस्ट पार्टी के बारे में। इसके संस्थापकों में जयप्रकाश नारायण, फूलन प्रसाद वर्मा, राहुल सांकृत्यायन, अब्दुल बारी, गंगा शरण सिन्हा एंड अंबिका कांत सिन्हा जी का नाम आता है और इसकी स्थापना जुलाई 1931 में की गई थी। उत्तर प्रदेश में इस सोशलिस्ट पार्टी को लीडरशिप दे रहे थे Sampurnanand ji and All India Congress Socialist Party की स्थापना पटना में 17 मई 1934 को किया जाता है under the chairmanship of Acharya Narendra Dev. Fourth question is who was the founder of Indian National Congress? William Adam, A O Hume, Rash Behari Bose, Motilal Nehru. इसका सही जवाब है बी एलन ऑक्टेवियन ह्यूम इसके संस्थापक थे। It was formed in 1885 और यह इनिशिएटिव था एक retired civil service officer Allan Octavian Hume, जो कि एक ब्रिटिश थे। इस कांग्रेस का जो पहला सेशन होता है वह 28 से 31 दिसंबर 1885 के बीच होता है और यह बॉम्बे में ऑर्गेनाइज किया जाता है। और इसके लिए जो आदेश था, जो स्वीकृति थी, वह लॉर्ड डफरिन ने पहले ही दे दिया था। हालांकि कांग्रेस का यह पहला सेशन पुणे में होने वाला था, लेकिन पुणे में कॉलेरा का आउटब्रेक हो जाता है, इसलिए इस सेशन को पुणे से बॉम्बे शिफ्ट कर दिया जाता है। इस पहले सेशन की अध्यक्षता वोमेश चंद्र बनर्जी ने की थी और British historians Indian National Congress की स्थापना को बताते हैं कि यह एक सेफ्टी वॉल्व थ्योरी के तहत किया गया था। इस थ्योरी के तहत वो बताते हैं कि भारतीयों में जो रोष था उसको वो निकालने के लिए कोई ना कोई तो जगह चाहिए थी, इसलिए इस इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना की गई थी ताकि जो इंडियन इंटेलेक्चुअल्स थे इस कांग्रेस में जाकर अपनी बातें रख सकें और इनकी बातें जनमानस तक ज़्यादा प्रचारित और प्रसारित ना हो। अगला सवाल है, who said Swaraj is my birth right and I shall have it? Option है बिपिन चंद्र पाल, अरविंदो घोष, बाल गंगाधर तिलक, सुभाष चंद्र बोस। और इसका सही जवाब है बाल गंगाधर तिलक, आंसर सी। ये इनका बहुत ही फेमस कोट था, स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा। बाल गंगाधर तिलक को लोकमान्य भी कहा जाता था और इनका जन्म 23 जुलाई 1856 को रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट में महाराष्ट्र में हुआ था। इन्होंने कुछ अखबार भी प्रकाशित किए थे, उनमें से कुछ प्रमुख थे केसरी जो कि मराठी भाषा में था और महारत जो कि अंग्रेजी भाषा में था। और इनके साथ इस अखबार के प्रकाशन में विष्णु शास्त्री चिपलुंकर, एम बी नामजोशी, वामन राव आप्टे और गोपाल गणेश अगरकर भी शामिल थे।
इन्होंने लोगों को मोबिलाइज करने के लिए गणेश चतुर्थी और शिवाजी के बर्थडे को यूज़ किया था और इसको एक मास सेलिब्रेशन के रूप में सेलिब्रेट किया जाता था। 1916 में इन्होंने होम रूल लीग की स्थापना की और इस समय जो एक हिस्टोरिक लखनऊ पैक्ट था उसे भी इन्होंने साइन किया था। और ये ऑफिशियली अपोज किए थे 1891 में एज ऑफ कॉन्सेंट बिल का। इस बिल के तहत क्या किया गया था कि लड़कियों की शादी की जो एज थी उसे बढ़ा के 10 से 12 कर दिया गया था। इनका कहना था कि यदि भारतीय समाज खुद से यह प्रयास करती, वह खुद से लड़कियों की उम्र को बढ़ा के 10 से 12 करती तो इसमें कोई परहेज नहीं था, लेकिन कोई बाहर का आदमी आके हमें यह बताएगा कि हमें कितने उम्र में शादी करनी है, तो यह इनके अनुसार एक गलत चीज़ था। इन्होंने डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी की भी स्थापना की। ब्रिटिश कॉलोनियल अथॉरिटीज़ इनको कहते थे कि फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट हैं ये। इन्होंने कुछ फेमस किताब लिखी like the Arctic Home in the Vedas, the Orion and Gita Rahasya. Question number 6, Rabindranath Tagore gave up his knighthood because of option A brutal suppression of civil disobedience movement, execution of Bhagat Singh, Jallianwala Bagh tragedy, Chauri Chaura incident. The right answer is Jallianwala Bagh tragedy. Rabindranath Tagore पहले ऐसे एशियन थे जिनको कि नोबेल प्राइज़ दिया जाता है इन लिटरेचर इन 1913 और इनको थर्ड जून 1915 को नाइटहुड की उपाधि दी जाती है। यह नाइटहुड की उपाधि इनको इसलिए दिया गया क्योंकि यह भारत और यूरोप में एक विद्वान के तौर पे प्रतिष्ठित थे, एक जीनियस पोइट के तरह इन्हें देखा जाता था। लेकिन अब इन्होंने अपनी यह जो नाइटहुड की उपाधि थी यह 1919 को छोड़ दी। क्यों छोड़ दी? क्योंकि जालियांवाला बाग जो हत्याकांड हुआ था इसके प्रति यह अपना रोष व्यक्त कर रहे थे। और इन्होंने कई सारी कविताएं लिखी। बांग्ला में इनकी लिखी हुई जो कविताएं थीं उसको बांग्लादेश अपना राष्ट्रगान बनाता है, नेशनल एंथम बनता है अमार सोनार बांग्ला। और भारत का जन गण मन भी रविन्द्रनाथ टैगोर का ही लिखा हुआ है। श्रीलंकन नेशनल एंथम भी रविन्द्रनाथ टैगोर के पोएट्री से ही इंस्पायर्ड है। अगला सवाल देखते हैं, question number 7, who establish the Servants of India Society? Option A Lala Lajpat Rai, Bipin Chandra Pal, Gopal Krishna Gokhale and D Bhagat Singh. The right answer is Gopal Krishna Gokhale. Gopal Krishna Gokhale ने सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना 12 जून 1905 को किया था और इनका मकसद था to unite and train Indians of different social group for social service and reforms के लिए। और इस ऑर्गेनाइजेशन का जो हेडक्वार्टर था वह पुणे में था और इनके जो शुरुआत के तीन दोस्त थे इनके, नतेश अप्पाजी द्रविड़, गोपाल कृष्ण देवधर एंड अनंत विनायक पटवर्धन, यह तीनों इस सोसाइटी के पहले मेंबर्स बनते हैं।
आगे देखते हैं, इस सोसाइटी को जो ज्वाइन करने वाले लोग थे वह पाँच साल की ट्रेनिंग पीरियड में जाते थे एंड वो एग्री करते थे कि वह एक्सट्रीमली मोडेस्ट सैलरी पर काम करेंगे सोसाइटी के लिए। एंड 1915 में गोखले को रिप्लेस करते हैं Srinivas Sastri as the president of Servants of India Society. Question number eight, which revolutionaries were hanged in the Kakori train robbery case? Ram Prasad Bismil and Ashfaqulla Khan, Veer Savarkar and Vasudev Chapekar, Prafulla Chandra Chaki and Khudiram Bose, Surya Sen and Udham Singh. The correct answer is Ram Prasad Bismil and Ashfaqulla Khan. Kakori train robbery case was carried out by the members of Hindustan Republican Association and यह एसोसिएशन आगे जाके हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन के नाम से जाना जाता है। और इस ट्रेन रोबरी को लीड कर रहे थे राम प्रसाद बिस्मिल एंड अशफाकुल्ला खां और इस रोबरी को अंजाम दिया गया था 9 अगस्त 1925 को। इस रोबरी में राजेंद्र लाहिरी, चंद्रशेखर आज़ाद, साचिंद्र बख्शी, केशव चक्रवर्ती, मन्मथनाथ गुप्ता, मुकुंदी लाल और बनवारी लाल भी शामिल थे। यह ट्रेन जिसे लूटा गया था यह शाहजहांपुर से लखनऊ जा रही थी, पैसों से भरे बैग को लेके, जो ब्रिटिश ट्रेजरी का हिस्सा था, और इसको रोककर इसको लूट लिया जाता है और इस पैसे का यूज इनको करना था अपने रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटीज़ के लिए। आगे देखते हैं, इस रोबरी के बाद टोटल 43 रिवॉल्यूशनरीज को अरेस्ट किया जाता है। इनमें से 15 के अगेंस्ट लैक ऑफ एविडेंस के कारण कोई चार्ज नहीं चल पाता है और इनको रिलीज़ कर दिया जाता है, लेकिन जो रेस्ट 28 बचे थे इनके अगेंस्ट ट्रायल शुरू होता है 21 मई 1926 को। राम प्रसाद बिस्मिल, ठाकुर रोशन सिंह, राजेंद्र नाथ लाहिरी एंड अशफाकुल्ला खां को फांसी की सज़ा दी जाती है और साचिंद्र नाथ सान्याल, सचिंद्र बख्शी को काला पानी की सज़ा दे दी जाती है और इनको अंडमान में सेलुलर जेल में भेज दिया जाता है। चंद्रशेखर आज़ाद एक ऐसे पर्सनालिटी थे जो अंत तक भी अंग्रेज़ों के हाथ जिंदा नहीं आए। यह जब इलाहाबाद यानी कि आज के प्रयागराज में थे तो किसी गुप्तचर ने अंग्रेज़ों को यह खबर दी दी कि चंद्रशेखर आज़ाद अल्फ्रेड पार्क में अभी मौजूद हैं और आकर इन्हें अंग्रेज़ों ने चारों तरफ से घेर लिया। और जब इनके अपने बंदूक में आखिरी गोली बजती है तो यह अंग्रेज़ों के सामने समर्पण करने की अपेक्षा खुद को वह गोली मार लेना उचित समझते हैं और 27 फरवरी 1931 को चंद्रशेखर आज़ाद इस देश के लिए शहीद हो जाते हैं। अगला सवाल है, who wrote the book India for Indians? Option C R Das, M G Ranade, V D Savarkar and S N Banerjee. और इसका सही आंसर है C R Das.
सी आर दास ने यह बुक इंडिया फॉर इंडियंस लिखा था एंड सी आर दास को हम देशबंधु के नाम से भी जानते हैं। इनका पूरा नाम चित्तरंजन दास है और इनका जन्म 5 नवंबर 1870 को कोलकाता में होता है। यह बंगाली परिवार से थे और जब यह इंग्लैंड में थे तो दादा भाई नौरोजी के लिए इलेक्शन की कैंपेनिंग कर रहे थे। आपको यह जान के हैरानी होगी कि दादा भाई नौरोजी अंग्रेज के देश में जाकर वहाँ उनके लोअर हाउस के लिए, हाउस ऑफ कॉमन्स के लिए इंग्लैंड में ही इलेक्शन लड़ते हैं सेंट्रल फिंसबरी से, और उस इलेक्शन में सी आर दास दादा भाई नौरोजी के लिए कैंपेनिंग करते हैं। 1908 में यह डिफेंड करते हैं अरबिंदो घोष को इन अलीपुर बॉम्ब केस में, क्योंकि चितरंजन दास एक वकील भी थे। उस ज़माने के सारे जो बड़े नेता जिन्हें भी हम जानते हैं, ये सारे के सारे वकील ही हुआ करते थे और यह अनुशीलन समिति में एक्टिवली इन्वॉल्व थे। 1922 के जो गया का सेशन हुआ था इंडियन नेशनल कांग्रेस का, उस सेशन के प्रेसिडेंट भी थे ये। और इन्होंने कुछ अखबार लाए, जो इनका अखबार था उसका नाम था फॉरवर्ड, बाद में इसका नाम इन्होंने बदल के रख दिया लिबर्टी। मोतीलाल नेहरू जी के साथ यह मिलके 1923 में स्वराज पार्टी की स्थापना करती हैं और इसकी नींव इन्होंने असल में गया सेशन में ही रख दी थी। इनकी मौत 16 जून 1925 को दार्जिलिंग में लंबे समय की बीमारी के बाद हो जाता है। Question number 10, Satyashodhak Samaj was founded by option A Dayanand Saraswati, Jyotiba Phule, Gandhi ji, doctor Baba Saheb Ambedkar. और इसका सही जवाब है ऑप्शन बी ज्योतिबा फुले। सत्यशोधक समाज का लिटरल मीनिंग होता है ट्रूथ सीकर्स सोसाइटी और यह एक सोशल रिफॉर्म सोसाइटी था जिसकी की स्थापना महात्मा ज्योतिराव गोविंदराव फुले जी ने 1873 में की थी और इन्हें पॉपुलरली ज्योतिबा फुले के नाम से जाना जाता था। और सत्यशोधक समाज की स्थापना इन्होंने महाराष्ट्र के पुणे में की थी। यह समाज फोकस करता था ऑन प्रोवाइडिंग एजुकेशन और increasing social rights of under privileged groups, और इस अंडर प्रिविलेज्ड ग्रुप में विमेन, शूद्र और दलित आते थे। सावित्री बाई फुले ज्योतिबा फुले की पत्नी थीं और यह women section of the society को हेड कर रही थीं। ज्योतिबा फुले के मरने के बाद अर्ली ट्वेंटियथ सेंचुरी में यह समाज, यह सोसाइटी फिर से रिवाइव करता है बाई साहू महाराज, जो कि मराठा रूलर थे कोल्हापुर के। अगला सवाल question number 11, who was the first women president of Indian National Congress? Option A Kasturba Gandhi, option B Mrs Annie Besant, C Sarojini Naidu, D Bhakti Lakshmi Desai. The correct answer is Mrs Annie Besant. यह इंडियन नेशनल कांग्रेस की फर्स्ट वीमेन प्रेसिडेंट थी।
इंडियन नेशनल कांग्रेस के टोटल तीन वीमेन प्रेसिडेंट बनते हैं फ्रॉम 1885 टू 1947। इनमें से पहली जो थी वह एनी बेसेंट थी। She became first women president of Congress और यह बनती है थर्टी सेकेंड सेशन ऑफ कांग्रेस जो हुआ था एट कोलकाता 1977, 1917 में, उसमें यह प्रेसिडेंट बनती हैं। इन्होंने दो अखबार भी लाए थे। इनका जो पहला वीकली न्यूज़पेपर था उसे कॉमन व्हील कहा जाता था। This is not Commonwealth, Commonweal. 1914 में इसका प्रकाशन शुरू होता है। जून 1914 में यह एक अखबार जो पहले से प्रकाशित हो रहा था मद्रास स्टैंडर्ड, इसे परचेज कर लेती हैं और इसका नाम बदलकर यह न्यू इंडिया रख देती हैं। इन्होंने होम रूल लीग की स्थापना की फर्स्ट सितंबर 1916 को। हमने अभी पहले देखा था बाल गंगाधर तिलक जी ने भी होम रूल लीग की शुरुआत की थी, लेकिन यह दोनों होम रूल लीग अलग-अलग क्षेत्रों में काम कर रहे थे। 1917 में एनी बेसेंट ने विमेंस इंडियन एसोसिएशन की शुरुआत की and in 1927 first all India women's conference held किया जाता है एट पूना। जो दूसरा प्रेसिडेंट बनती हैं कांग्रेस की वह थी सरोजनी नायडू। यह थी तो दूसरी विमेन, लेकिन यह थी पहली भारतीय विमेन जो कांग्रेस की प्रेसिडेंट बनती हैं। She was the president of annual session of Congress in 1925 at Kanpur. और जब ईस्ट अफ्रीकन इंडियन कांग्रेस का सेशन होता है 1929 में साउथ अफ्रीका में, उसे भी यह प्रिसाइड करती हैं। और आज़ाद भारत की प्रथम महिला गवर्नर बनने का भी श्रेय सरोजनी नायडू जी को प्राप्त है। और इनको यूनाइटेड प्रोविंसेस यानी कि आज के उत्तर प्रदेश का इनको गवर्नर बनाया जाता है। तीसरी महिला जो कि इंडियन नेशनल कांग्रेस की प्रेसिडेंट बनती हैं वह थी Nellie Sen Gupta. Forty seventh annual session जो कांग्रेस का कलकत्ता में हुआ 1933 में, उसकी इन्होंने प्रेसिडेंसी की थी। Question number 12, who was the first satyagrahi of individual satyagraha movement? Sarojini Naidu, C Rajagopalachari, Vinoba Bhave, Subhash Chandra Bose. And the right answer is Vinoba Bhave. Individual satyagraha की शुरुआत द्वितीय विश्व युद्ध के समय कांग्रेस पार्टी ने की थी। यह वह समय था जब भारत की भागीदारी इस विश्व युद्ध में भारत के लोगों और यहाँ के नेताओं के कंसेंट के बिना ब्रिटिश गवर्नमेंट सुनिश्चित कर देती है। इस बात का विरोध करने के लिए और साथ ही अगस्त ऑफर का अपोजिशन करने के लिए कांग्रेस पार्टी ने यह इंडिविजुअल सत्याग्रह 17 अक्टूबर 1940 को लॉन्च किया, जिस दिन महात्मा गांधी ने आचार्य विनोबा भावे को अपने पहले सत्याग्रही के तौर पे चुना था और जवाहरलाल नेहरू दूसरे सत्याग्रही थे, ब्रह्मदत्त को तीसरे सत्याग्रही के तौर पे चुना जाता है।
Question number 13, who was the founder of the India House in London? Shyamji Krishna Varma, Rash Behari Bose, Ramchandra and Taraknath Das. इसका सही जवाब है श्यामजी कृष्ण वर्मा। इंडिया हाउस एक हॉस्टल था जिसे श्यामजी कृष्ण वर्मा ने स्थापित किया था और यह क्रॉमवेल एवेन्यू हाईगेट लंदन में स्थित था। यहाँ लगभग 25 विद्यार्थियों के रहने की जगह, जगह थी। भारत से विद्यार्थी पढ़ने के लिए अक्सर लंदन जाया करते थे और इसलिए एक हॉस्टल की आवश्यकता महसूस हुई श्यामजी कृष्ण वर्मा को, तो उन्होंने 1 जुलाई 1905 को इसका इनॉग्रेशन कराया हेनरी हैंडमाइन के हाथों से। और इस अवसर पे दादा भाई नौरोजी, लाला लाजपत राय और मैडम विकाजी कामा भी मौजूद थीं। कृष्ण वर्मा, अ, का एक जर्नल भी था जिसे द इंडियन सोशोलॉजिस्ट कहा जाता था। इंडिया हाउस का लीडरशिप अभी 1907 में, अ, वीर दामोदर सावरकर के हाथ में आ जाता है, क्योंकि श्यामजी कृष्ण वर्मा अब लंदन की जगह पेरिस शिफ्ट हो गए थे। 1909 में इंडिया हाउस के ही एक मेंबर मदन लाल ढिंगरा जी असैसिनेट कर देते हैं sir W H Curzon Wyllie का। यह जो कर्जन वाइली था यह पॉलिटिकल सलाहकार था, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो इंडिया के हुआ करते थे। Question number 14, who led the salt satyagraha in Bhagalpur? Option A Shri Krishna Singh, Mahadev Lal Sarraf, Kumar Mishra, Satyanarayan. And the correct answer is Mahadev Lal Sarraf. Salt satyagraha civil disobedience movement का एक पार्ट था जो 1930 में 12 मार्च को लॉन्च किया जाता है। महात्मा गांधी ने, अ, एक 24 डे मार्च किया था 12 मार्च 1930 से 6 अप्रैल 1930 तक, फ्रॉम साबर, साबरमती आश्रम से दांडी कोस्ट तक। और वहाँ जाके इन्होंने जो अंग्रेज़ों का कानून था कि नमक नहीं बनाना है, इन्होंने नमक बना के इस कानून को तोड़ा था। अब चूँकि बिहार तो एक लैंड लॉक्ड है, बिहार में तो कोई समुद्र है नहीं, तो बिहार के लोगों ने भी सॉल्ट सत्याग्रह में पार्टिसिपेट करने के लिए प्रिपेयर किया था सॉल्ट पीटर को आउट ऑफ अर्थ। और बिहार में यह सॉल्ट सत्याग्रह सबसे पहले दो जिलों सारण और चंपारण में शुरू होता है। चंपारण में साल्ट सत्याग्रह को लीड किया था बिपिन बिहारी वर्मा जी ने, और राजेंद्र प्रसाद जी ने लोगों से यह आग्रह किया था कि वह जो चौकीदारी टैक्स है उसे पे ना करें। अगला सवाल है question number 15, who led the Ambadi Satyagraha in 1939 in Bihar? Option A Rahul Sankrityayan, Yadunandan Sharma, Swami Sahajanand, option D Swami Yogananda. And the correct answer is Rahul Sankrityayan.
राहुल सांकृत्यायन का जन्म केदारनाथ पांडे के रूप में होता है 9 अप्रैल 1893 को आजमगढ़ यूपी में। यह एक एक्सटेंसिव ट्रैवलर थे जो पूरी दुनिया भर में घूमते रहे और इन्होंने पिवोटल रोल अपना निभाया in the development of travel literature. इसलिए इनको इंडिया में father of Indian travelogue travel literature भी कहा जाता है। और यह बिहार में 1939 के अंबारी सत्याग्रह को भी लीड करते हैं। तो यह था इस वीडियो का अंत। और यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो आप शेयर करें, और यदि आप चाहते हैं मैं आगे ऐसे और भी वीडियो बनाता रहूं तो आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।